जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Roliflo OD चार Capsule ER दो दवाओं से मिलकर बना है। इसका उपयोग सौम्य प्रोस्टेटिक हाइपरप्लासिया के उपचार में किया जाता है। यह मूत्राशय और प्रोस्टेट ग्रंथि की मांसपेशियों को आराम देने में मदद करता है, जिससे दर्द और जलन से राहत मिलती है। यह पेशाब करने की इच्छा को नियंत्रित करने में भी मदद करता है। Roliflo OD चार Capsule ER अकेले या अन्य दवाओं के साथ संयोजन में निर्धारित किया जा सकता है। इसे भोजन के साथ लेना सबसे अच्छा है। इसे नियमित रूप से लें और अपने चिकित्सक द्वारा सुझाई गई तुलना में अधिक न लें या अधिक समय तक इसका उपयोग न करें। आपको तब तक दवा लेना बंद नहीं करना चाहिए जब तक कि आपका डॉक्टर आपको यह न बताए कि इसे रोकना ठीक है। इस दवा का उपयोग करने से कुछ सामान्य दुष्प्रभाव हो सकते हैं, जैसे मुंह में सूखापन, धुंधली दृष्टि, कब्ज, निस्तब्धता, चेहरे, कान, गर्दन और धड़ में गर्मी की भावना, स्खलन विकार। यदि आपने इनमें से किसी भी दुष्प्रभाव का अनुभव किया है जो दूर नहीं होता है या खराब नहीं होता है, तो अपने डॉक्टर को बताएं। आपका डॉक्टर साइड इफ़ेक्ट को कम करने या रोकने के तरीकों में मदद कर सकता है। यह सुनिश्चित करने के लिए कि दवा आपके लिए सुरक्षित है, इस दवा को लेने से पहले अपने चिकित्सक को अन्य सभी दवाओं के बारे में बताएं जो आप ले रहे हैं। अपने चिकित्सक को यह भी बताएं कि क्या आपको हृदय, यकृत या गुर्दे की कोई समस्या है। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।